दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ एक बहुत ही अलग टाइप की बुक, ऐसी बुक जो मैंने चैनल पर पहले कभी भी डिस्कस नहीं की। ये बुक है स्टार्टअप्स के बारे में, जो लोग स्टार्टअप करना चाहते हैं उन पर लिखी हुई है। 2014 में लिखी गई है, ज़ीरो टू वन। दोस्तों, इस बुक को लिखा था पीटर थील और ब्लैक मास्टर से मिलकर। ये दोस्तों, ये बुक जो है अगर आपको पसंद आती है तो ही मैं इसको आगे डिस्कस करूंगा। आप इस पूरी वीडियो को, ये चैप्टर वन है, इस पूरी वीडियो को देखना। अगर आपको ये पसंद आती है तो इसके आगे के चैप्टर्स भी डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, ऐसी बुक्स पढ़ने से हमें पता चलता है कि एक ऑथर के दिमाग में चलता क्या है, कि वो अगर एक बुक लिखता है तो उसके दिमाग में चलता क्या है। शुरू करते हैं। बिजनेस में हर मौका एक ही बार आता है। कहने का मतलब ये है कि अगर फ्यूचर में मार्क जकरबर्ग जैसा कोई इंटेलिजेंट आदमी पैदा हुआ तो वो फेसबुक दोबारा नहीं बनाएगा, वो सोशल मीडिया की बजाय कुछ और ट्राई करेगा नया। वैसे ही बिल गेट्स जैसा कोई इंटेलिजेंट आदमी अगर फ्यूचर में पैदा हुआ तो वो कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं बनाएगा, वो कुछ और ट्राई करेगा, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम पहले ही बिल गेट्स बना चुके हैं। वैसे ही गूगल के फाउंडर्स लैरी पेज और सर्जी ब्रिन, इन दोनों जैसा कोई इंटेलिजेंट आदमी फ्यूचर में अगर पैदा हुआ तो वो कोई सर्च इंजन नहीं बनाएगा, क्योंकि वो तो पहले ही मौजूद है, इन दोनों ने पहले ही बना दिया। और पूरी दुनिया जानती है कि गूगल से बेहतर सर्च इंजन कहीं है ही नहीं। तो अगर आप इन जैसे लोगों को कॉपी करके अपनी चीज़ें बना रहे हो, इन्हीं की तरह अपनी चीज़ों में थोड़ी बहुत फेरबदल करके, तो आप इन लोगों से सीख नहीं रहे। ये कोई क्रिएशन नहीं होती, ये होता है मॉडल में थोड़ा सा फेरबदल। बेशक आप दुनिया को नया बनाकर दे रहे हो, प्रेजेंट कर रहे हो, लेकिन मॉडल में फेरबदल करके कुछ नया नहीं दे रहे। अब मैं मना नहीं कर रहा, ये भी प्रोग्रेस का हिस्सा है, ये भी प्रोग्रेस होती है, इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस। हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस क्या होती है? कुछ नया नहीं देना, बल्कि जो पहले से मौजूद है उसमें थोड़ी सी फेरबदल करके दुनिया को प्रेजेंट करना। और इन्होंने जो किया, इन तीनों ने जो किया, वो भी एक प्रोग्रेस थी। उसको बोलते हैं वर्टिकल प्रोग्रेस, यानी ज़ीरो से एक तक ले जाना। समझ में नहीं आया होगा, वो मैं समझा दूंगा। इंसान एक ही है इस दुनिया में, एक ही जीव है, एक ही प्राणी है जिसको ऐसा दिमाग मिला है जिसका यूज़ करके वो इस दुनिया को नया दे सकता है, कुछ नया दे सकता है। शुरू करते हैं फर्स्ट चैप्टर से हम लोग। अच्छा, अगर हमसे कोई कहता है कि हमारा फ्यूचर ऐसा होगा, हमारा फ्यूचर वैसा होगा, तो सबसे पहली चीज़ दिमाग में क्या आती है कि फ्यूचर में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं। क्या फ्यूचर में उड़ने वाली गाड़ियां होंगी, या फिर शायद आज से 100-200 सालों के बाद में इंसान मंगल पर रहेगा जा करके। टाइम से इसका कुछ लेना देना नहीं है, चीज़ें बदलेंगी कितनी फ्यूचर में, इस चीज़ से लेना देना है। यही पहली इमेज हमारे दिमाग में बनती है, जो अभी तक नहीं हुआ वो क्या फ्यूचर में होगा।
लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ ना, सौ सालों के अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं हुए, तो इसका मतलब ये है कि फ्यूचर अभी सौ सालों से भी दूर है। लेकिन अगर वहीं चीज़ें अगले दस सालों में ही इतनी बदलने लग गई, ये चीज़ें दस सालों में होने लग गई, मैं सिर्फ उड़ने वाली गाड़ियों की बात नहीं कर रहा, कुछ भी चेंजेस अगर आने वाले दस सालों में ही होना शुरू हो गए जो आज से पहले कभी नहीं हुए, तो इसका मतलब यह है कि फ्यूचर बहुत जल्दी आने वाला है। फ्यूचर किसको बोलते हैं, फ्यूचर की डेफिनेशन क्या है, ये कोई नहीं जानता, लेकिन इतना पता है कि कुछ अलग होने जा रहा है, इसी को बोलते हैं फ्यूचर। अब यहाँ पर बहुत ही गौर से सुनना जो भी मैं बोलने जा रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है कुछ नया जानने को मिल जाए। मैंने आपको पहले ही बताया कि डेवलपमेंट्स दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट होता है हॉरिजॉन्टल। इसका मतलब यह है कि कोई चीज़ अगर पहले से ही मौजूद है, उसमें थोड़ा सा फेरबदल करके प्रेजेंट कर दिया, इससे दुनिया को कुछ नहीं मिला, समाज को कुछ भी नया नहीं मिला। जैसे एक टाइपराइटर पहले ही बना बनाया है मार्केट के अंदर, और आपने भी एक टाइपराइटर बना दिया, उसकी नकल करके, लेकिन उसमें क्या किया आपने अपने टाइपराइटर में कुछ सुधार कर दिए, अच्छी स्याही लगा दी, अच्छे बटन लगा दिए। दो तीन साल बाद भी आपने टाइपराइटर ही दुनिया को दिया, कुछ नया नहीं दिया, तो आप किसका हिस्सा बने? हॉरिजॉन्टल डेवलपमेंट का। दूसरे टाइप की प्रोग्रेस होती है वर्टिकल प्रोग्रेस। वर्टिकल प्रोग्रेस क्या होती है? जैसे अगर मान लो वही टाइपराइटर जो दुनिया में मौजूद है, उसकी जगह आपने दुनिया को कंप्यूटर में वर्डपैड बनाकर दे दिया, ताकि पहले तो लोग टाइपराइटर पर पेपर निकालो डालो ये सब करते थे, लेकिन वर्डपैड पर सभी अवेलेबल है जो कभी ख़त्म ही नहीं होता। तो ये हुई वर्टिकल डेवलपमेंट, जिसमें आपने दुनिया को कुछ नया दिया। और आज चाइना क्या कर रहा है? पहले टाइप की प्रोग्रेस, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस। वो अमेरिका के लेवल पर जाना चाहता है और क्या करता है, हर चीज़ की कॉपी बना रहा है। चाइनीज़ हर उस चीज़ की कॉपी बनाते हैं जो पहले से डेवलप्ड सोसाइटी में, डेवलप्ड कंट्रीज़ में मौजूद है। फिर चाहे वो नाइनटीन सेंचुरी की रेलवे लाइन्स हो, ट्वेंटी सेंचुरी के एसी हो, सब कुछ, तो हर चीज़ वहाँ पर बनती है। चीज़ों को बनाते हुए वो कुछ ही स्टेप्स छोड़ते होंगे या बदलते होंगे, लेकिन हर चीज़ वहाँ पर बनती है। जैसे उन्होंने ये लैंडलाइन तार वाले फ़ोन जो आते हैं उनका यूज़ नहीं किया, डायरेक्ट वायरलेस मोबाइल फ़ोन्स पे चले गए स्मार्टफोन्स बनाने में वो लोग। लेकिन ये सब करके वो आखिर तो सबकी कॉपी ही कर रहे हैं जो चीज़ें पहले से मौजूद है। चीज़ों में फेरबदल करके वो पूरी दुनिया में अपना सामान बेचते हैं। तो इससे क्या हो रहा है, ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, वैश्वीकरण जिसको बोलते हैं, जिससे पूरी दुनिया आपस में जुड़ रही है। लेकिन ठीक है, लेकिन ये चीज़ करने से अगर दुनिया बोलती है कि ग्लोबलाइजेशन ही फ्यूचर है, तो ये चीज़ गलत भी है। पता है क्यों? क्योंकि इससे टेक्निकल प्रोग्रेस रुक गई है।
यही मेरी प्रॉब्लम। ये बात सच है, मैं भी मानता हूँ कि टेक्निकल प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये टेक्निकल प्रोग्रेस और चेंजेस नहीं हुए, ये रुक गए तो पूरी दुनिया में प्रोडक्ट्स की मांग बढ़ेगी जिस तरह से बढ़ रही है आज। फिर क्या होगा, प्रोडक्ट्स की मांग बढ़ेगी तो चाइना प्रोडक्शन ज़्यादा करेगा और पॉल्यूशन फैलेगा। और सोचो अगर इंडिया की हर फैमिली अमेरिकन्स की तरह कार चलाने की सोचे, पॉल्यूशन फैलाने वाली कार रखने का सपना देखे, तो इसका मतलब ये है कि एनवायरनमेंट को कितना नुकसान पहुंचाएँगे ये लोग। तो पैसा कमाने के पुराने तरीके से पैसा नहीं, तबाही आएगी। इसको बदलना होगा, नई टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी जिससे पॉल्यूशन कम फैले। जैसे आज इलोन मस्क बिना पेट्रोल से चलने वाली कार बना रहे हैं, फॉर एग्जांपल। वो चाहते हैं कि पूरी दुनिया में ये पॉल्यूशन कम फैले, तो वो कुछ नया करने की ट्राई कर रहे हैं। जैसे हमसे बहुत पहले की जनरेशन, जब पहले लोग आदि मानव थे पहले के टाइम पर, तो उनका काम क्या था? दूसरों की चीज़ें हड़पना, यही उनका काम था, यही उनका बिजनेस था। लेकिन उन्होंने कभी भी अपने अंदर नए टेक्निकल चेंजेस नहीं किए। फिर दस हज़ार सालों के बाद में कुछ टेक्निकल चेंजेस आए, मिट्टी के बर्तन बने, पवन चक्की बनाई गई, और उसके बाद ये टेक्निकल प्रोग्रेस चलती गई, चलती गई, और टाइम के साथ नई नई टेक्निकल चीज़ें पूरी दुनिया में आई, मिट्टी के बर्तनों से लेकर स्टीम इंजन तक। तो ये नई नई चीज़ें जब तक दुनिया में आ रही थी, इन चेंजेस को देखते हुए दुनिया को लगता था, लोगों को लगता था कि ये प्रोग्रेस आगे ऐसे ही चलती जाएगी। उम्मीद ये की जा रही थी कि आने वाले टाइम पर इंसान चाँद पर चला जाएगा, घर के लिए बिजली बहुत चीप प्राइस में मिलेगी, दूसरे प्लैनेट्स पर हम हम लोग जाके रहेंगे, इस टाइप की प्रोग्रेस एक्सपेक्ट की जा रही थी। लेकिन ये चीज़ें नहीं हुई। क्यों? क्योंकि टेक्निकल चेंजेस आना रुक गए। चाइना ने पुरानी चीज़ों को ही वापस दूसरी ढंग से बना करके लोगों को देना शुरू कर दिया। यही नहीं, आज हम भी यही कर रहे हैं। हम लोग हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस कर रहे हैं, नई प्रोग्रेस नहीं कर रहे हैं, पुरानी चीज़ों को बना करके प्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि चेंजेस नहीं आए हैं, चेंजेस बहुत आए हैं। मैं आपको बताऊं, टेक्निकल चेंजेस आए हैं, बहुत सारे आए हैं। पता है कहाँ पर आए हैं? मोबाइल फ़ोन्स में और कंप्यूटर्स में ये टेक्निकल चेंजेस आए हैं। दुनिया इन्हीं को अपडेट करने में लगी हुई है, लेकिन कहीं और टेक्निकल चेंजेस नहीं आए, चेंजेस रुक गए हैं। सोचो अब हम आगे ही नहीं बढ़ रहे हैं, तो सॉल्यूशन क्या है? अब यहाँ पर सॉल्यूशन बताते हैं कि सॉल्यूशन ये है कि टेक्निकल प्रोग्रेस फिर से शुरू करनी होगी, आगे बढ़ना होगा, और ये सब होगा स्टार्टअप से। जब लोग स्टार्टअप करेंगे, स्टार्टअप का मतलब अपना कुछ नया शुरू करेंगे। इसके लिए पास्ट में आपको मैं बता दूं, आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा कि ब्रिटेन में जब इंडस्ट्रियलाइजेशन आया था, औद्योगिकरण, तो उस टाइम पे बड़े-बड़े व्यापारी थे, बिजनेसमैन थे, उन्होंने क्या किया कि नए-नए इन्वेंटर्स को ये बोलना शुरू कर दिया कि हम तुमको पैसा देंगे, पैसा देना शुरू कर दिया कि तुम हमारे लिए कुछ नई मशीनें बनाओ, कुछ नए आविष्कार करो, ताकि हम दुनिया को कुछ नया दे सकें और पैसा कमा सकें। तो कुछ नया बनाने की फीलिंग तभी आएगी जब स्टार्टअप होंगे। अब स्टार्टअप ही है जो इस दुनिया में रहने वालों की ज़िंदगी में कुछ चेंजेस ला सकते हैं, नए टेक्निकल चेंजेस जैसा हम फ्यूचर से एक्सपेक्ट कर रहे थे।
ये हो गया चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट। अगर आपको पसंद आया तो चैप्टर टू भी बनाएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही।